सब बोलते हैं कि टूरिजम बैगबूर है कश्मीर का तो लेकिन यह होटिकल्चर जो हमारे फ्रूट ग्रोवर्स भाई है पूरे वर्ल्ड में हम अपने फ्रूट बेचते थे तो वो क्या है और जो हमारे भाई अभी सफर कर रहे हैं उनके घर उचीज से चलते हैं उनको नज अगला दाए अन्मेन को सहना पड़ा इनों ने कर्जे होगे लोगे लोगे ऑठाया होगा कई बैंक माफ करता है ऑंपरता इनों नों और जो इंका नुक्सान है को को देगा वो सरकार को देना पड़े और सरकार सिर्फ टॉरिजम के पीच्छे लगी है बढ़ी तूरिजम बाहर नाम पर बेजे जाते हैं बाहर यह सरासर नाइंसाफी है उनके साथ और हम यह गोवर्मेंट से अपील करते हैं कि जल से जल जो उनका नुक्सान है वो उनको बर्पाई करके दो ताकि उनके भी घर चले वरना बीचारों को देखें वो पिछली तीज दिनों से यह पर प कंट्रेश के इंजिनर्स को यह दे दो वो मुझे लगता है अगर उनके पास यह प्रोजक्ट हुआ होता तो यह कंप्लीट किया होता लो ने लेकिन मुझे नहीं समझा रहा है सरकार क्या कर लिए सरकार क्यों हर किसी चीज़ को डिले कर रही है और उनको यह देखना अम नागरी की सफर करता है यह गौरवड को देखा चाहिए यह जो भी इनका नुकसान है वो गुरवड को ठाना चाहिए गौरवड की गलती है कि जो उनुने इनकी गाड़ियों को तीस दिन वहाँ पर रखा और जो वह से वहां पर खराब हो गए और उनको ने को देना है क अब तक हम हवामी आवास पुलिटिकल पार्टी फूरे उनके साथ है और हम कोई स्टप उठाने के लिए ताया है जिन से उनको कमपल्सेट में है